Welcome students, आज हम इस वीडियो में करेंगे एक्सरसाइज 12.3 का question number 7। Simplify the these expressions and find their values if x is equal to 3, a is equal to minus 1 and b is equal to minus 2. तो जो हमें एक्सप्रेशन इसमें गिवन है क्वेश्चन में, सबसे फर्स्ट हमें इसमें करना है कि उनको सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई मतलब एक तरह से सॉल्व करना है हमें उसे, और देन उसके बाद हमें क्या करना है, उसमें वैल्यू पुट करनी है x की, a की एंड b की। <clears throat> अब हम इसमें फर्स्ट पार्ट देखते हैं। देखो क्या दिया गया है, three x minus five minus x plus nine. तो अभी हम इसे क्या कर सकते हैं, सिंप्लीफाई भी और कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, देखो थ्री एक्स और एक्स ये दोनों ही क्या है, लाइक टर्म्स है, तो हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो अभी हम एक्स एक्स वाली टर्म साथ में लिख लेते हैं। तो three x minus x minus five plus nine, तो थ्री एक्स माइनस एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स। एंड देखो इसे भी हम सॉल्व कर सकते हैं, नाइन माइनस फाइव तो कितना हो जाएगा, प्लस फोर। तो अभी ये वाली जो एक्सप्रेशन हमें गिवन था इस क्वेश्चन में, हमने उसे सिंप्लीफाई कर लिया है। अब हम इसमें क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे। तो लिखेंगे put x is equal to 3। अब देखो इस वाले एक्सप्रेशन में ना तो a है ना ही b है, सिर्फ और सिर्फ क्या है, x है। तो सिर्फ हम इसमें क्या पुट करेंगे, x की वैल्यू। तो टू एक्स है तो मीन्स टू एक्स की जगह मल्टीप्लाई थ्री प्लस फोर, तो थ्री टू जा six plus four and six plus four is equal to ten. तो फर्स्ट पार्ट था ये कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट करते हैं हम इसमें सेकेंड पार्ट। सेकेंड पार्ट है इसमें two minus eight x plus four x plus four. अब इसमें भी हमें क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। तो क्या करेंगे, देखो फोर प्लस टू एक साथ लिख लेते हैं एंड ये एक्स एक्स वाला तो साथ में ही है, eight x plus four x. तो फोर प्लस टू कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। और देखो माइनस एट और प्लस फोर, तो प्लस माइनस कितना होगा, माइनस, तो क्या आएगा, माइनस फोर एक्स, क्योंकि एट इसमें क्या है, बड़ा है। अब हम इसमें क्या पुट करेंगे, एक्स की वैल्यू, तो लिखेंगे put x is equal to 3। So six minus four, x की जगह क्या रखना है, 3, सिक्स, फोर मल्टीप्लाई थ्री, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व। अब सिक्स माइनस ट्वेल्व, अब इसमें क्या है, तो हम 12 में से 6 माइनस करेंगे, कितना आंसर आएगा, 6 आएगा। 12 क्या है, बड़ा, और किस कौन सा साइन है इस पे, माइनस का, तो आंसर में क्या आएगा, माइनस साइन आ जाएगा। सेकेंड पार्ट हो गया है। अब हम करेंगे पार्ट थर्ड।
थर्ड पार्ट है इसका three a plus five minus eight a plus one. Simplify कर लेते हैं, ए ए वाली टर्म एक साथ, three a minus eight a plus five plus one. तो three a minus eight a कितना हो जाएगा, एट में से थ्री गया फाइव ए और माइनस साइन आएगा आंसर में, एंड फाइव प्लस वन कितना हो जाएगा सिक्स। अब इसमें x की टर्म नहीं है, अब इसमें कौन सी टर्म है हमारी a की, तो हमें वैल्यू किसकी पुट करनी है a की, तो लिखेंगे put a is equal to minus one. So minus five, a की जगह क्या रखना है माइनस वन, तो मल्टीप्लाई माइनस वन प्लस सिक्स, तो minus five multiply minus one, five one जब फाइव और माइनस माइनस क्या हो जाएगा plus, plus six, and six plus five कितना हो जाएगा इलेवन। तो पार्ट थर्ड भी हो गया है। नेक्स्ट करते हैं पार्ट फोर्थ। फोर्थ पार्ट है इसमें ten minus three b minus four minus five b. सबसे पहले सिंप्लीफाई, टेन माइनस फोर साथ में लिखना है और बी बी वाली टर्म साथ में, थ्री बी और माइनस फाइव बी। अब देखो टेन माइनस फोर कितना होता है सिक्स होगा, and minus three b minus five b, minus minus plus, लेकिन साइन किसका आएगा यहाँ पे माइनस का, और ये कितना हो जाएगा एट बी। अब इसमें कौन सी वाली टर्म है बी की टर्म, तो put b is equal to minus two, so six minus eight into minus two six, अब minus eight multiply minus two, तो एट टू जा सिक्सटीन, और यहाँ क्या आ जाएगा प्लस, प्लस क्यों आया क्योंकि ये जो माइनस एट है और माइनस टू मल्टीप्लाई में, तो माइनस माइनस मल्टीप्लाई में क्या हो जाता है प्लस। अब सिक्सटीन प्लस सिक्स तो कितना हो जाएगा ये ट्वेंटी टू। फोर्थ पार्ट भी हमारा हो गया है। अब हम करते हैं पार्ट फिफ्थ, और इस क्वेश्चन का फिफ्थ लास्ट पार्ट है। फिफ्थ पार्ट है इसमें two a minus two b minus four minus five plus a. Simplify करना है, ए ए वाली टर्म साथ में लिख लेते हैं, तो टू ए और यहाँ पे क्या है plus a minus two b और ये minus four minus five, two a plus a three a minus two b and minus four and minus five means minus nine. अब इसमें ए और बी दोनों ही टर्म है, तो put a is equal to minus one and b is equal to minus two. Three, a की जगह क्या रखना है माइनस वन, तो three multiply minus one minus two into b की जगह minus two and minus nine.
थ्री वन जा थ्री और माइनस आएगा टू टू जब फोर, क्या आएगा? प्लस, माइनस माइनस क्या हो जाएगा? प्लस माइनस नाइन। इसे ही सॉल्व कर लेते हैं पहले। देखो फोर माइनस थ्री कितना होगा? One minus nine, and one minus nine means nine, nine में से वन माइनस करेंगे एट आएगा, लेकिन साइन कौन सा आएगा? माइनस का, क्योंकि जो नाइन है वो क्या है इसमें बड़ा है और उस पर माइनस का साइन है। क्वेश्चन नंबर सेवन भी कंप्लीट हो गया है हमारा, और क्वेश्चन नंबर एट हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।